हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे सूजी की बहुत ही स्वादिष्ट मज़ेदार हेल्दी नाश्ता, जिसे हम दो चम्मच तेल में बना के तैयार किए हैं। ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा ये स्वादिष्ट होती है। आप इसे breakfast में ले सकते हैं, सुबह की जल्दबाजी में आप ये नाश्ता को बना के सर्व कर सकते हैं, या फिर हल्के फुल्के भूख में, या फिर जब घर में मेहमान आए टेस्टी सा कुछ सर्व करना हो तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बच्चे के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। ये जितनी कम टाइम में बन के तैयार हो जाती है, खाने में उतना ही ज़्यादा ये स्वादिष्ट होती है। बनाना बहुत ही आसान है, बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर दे। सूजी के नाश्ता बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल ले ली हूँ, एक कप इसमें हम सूजी डालेंगे। तो आप मोटी बारीक कोई भी सूजी ले सकते हैं। इसी के साथ इसमें देने के लिए मैं यहाँ पे आधा कप दही डाल रही हूँ। तो थोड़ी खट्टी वाली दही लीजिएगा तो बहुत ही ज़्यादा ये चटपटा नाश्ता बन के तैयार होगा। आधा कप दही लिए थे, उसके लिए आधा कप इसमें हम पानी डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तभी ज़्यादा पानी नहीं देना, इतना ही पानी दे के इसका थिक सा बैटर इस तरीके से हम रेडी कर लेंगे। तो देख सकते हैं थिक बैटर ये रेडी हो गया है। सूजी है, इसे थोड़ा फूलने में टाइम लगता है तो इसे हम रेस्ट पे छोड़ेंगे। तो इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और बाकी के कुछ भी अभी नहीं डालना है। अब इसे हम ढक के 10 से 15 मिनट तक रेस्ट पे छोड़ेंगे ताकि सूजी जो है अच्छे से फूल के तैयार हो जाए। तो 10 मिनट के बाद इसका ढक्कन हटाएंगे तो देख सकते हैं सूजी जो है पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है। इस तरीके से ये पानी को सूजी जो है सोख लेता है। तो इसमें हम एक से दो चम्मच के करीब बड़े चम्मच से पानी इसमें और डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। तो इसे ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, इस तरीके से चम्मच से उठा रहे हैं तो इस तरीके से ये गिर रहे हैं। अब इसमें हम टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे चटपटा टेस्ट के लिए। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। एक इंच अदरक के टुकड़ा को कद्दूकस करके ले लिए, खूब सारी हरी धनिया की पत्ती डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। ये कम मसाले में इसे हम बना के तैयार करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, बाकी के कुछ भी नहीं डालना है। इस तरीके से हम इसे मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच इनो डाल रहे हैं, आप चाहे तो खाने वाला सोडा भी इसमें दे सकते हैं। इनो दे के इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इनो देते ही देख सकते हैं इस तरीके से यह फुला फुला बन के तैयार हो गया है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसे हम बनाएंगे अप्पे पैन में, जिसे कि कम तेल में बन के यह तैयार हो जाएगा और खाने में बहुत ज़्यादा ये स्वादिष्ट होगी। तो हम थोड़ा थोड़ा सा इस तरीके से ऑयल से हम ग्रीस कर देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और आधा आधा चम्मच इस तरीके से इसमें हम फील कर देंगे, क्योंकि ये इसमें इनो डाले हैं ना तो ये फूल के ये बड़ा बड़ा हो जाता है। तो आधा आधा चम्मच इसमें डालेंगे, थोड़ा सा जगह खाली रखेंगे, गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। इसे ढक के हम दो मिनट तक पका लेंगे। अब इसके हम ढक्कन हटाएंगे तो देख सकते हैं एक तरफ से अच्छे से ये सिक गया है। तो इसे हम पलट देंगे। इसी तरीके से हम दोनों तरफ से इसे सेक लेंगे। तो इसे सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। इस तरीके से हम कुछ ड्रॉप ऑयल के और डाल देंगे। आप चाहे तो बिना ऑयल के ड्रॉप इस तरीके से डाले हुए बना सकते हैं।
तो देख सकते हैं अच्छे से ये सिक गया है। तो अच्छे से ये ब्राउन हो गया है, क्रिस्पी हो गया है और अंदर से एकदम ये सॉफ्ट बन के तैयार होता है। तो एक बैचेस को हम इस तरीके से सेक के रेडी कर लिए। इसी तरीके से बाकी के सारे बैचेस को बना के हम तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा और यह थोड़ा हेल्दी ऑप्शन है तो और खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। इसी तरीके से हम सेकेंड बैच को भी बना के हम तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं। पैन में बनाने से इस तरीके से ये बहुत ही जल्दी बन के ये तैयार हो जाती है। आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, पर मैं इस पर टेस्टी सा तड़का लगाऊँगी। तो गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दी, इसमें हम दो छोटी चम्मच ऑयल को गर्म कर लिए हैं। ऑयल गर्म होते ही इसमें हम देने के लिए कुछ सब्जियाँ ले लिए हैं। तो दो हरी मिर्च को लंबाई में कट करके ले लिए हैं, एक बड़े साइज़ के प्याज को लच्छे में कट करके ले लिए, आधी शिमला मिर्च, एक टमाटर को पल्प निकाल के इसे लंबाई में कट करके ले लिए हैं। आप अपने पसंद से इसमें कोई भी सब्जी दे सकते हैं, जैसे बीन्स, गाजर। आधी छोटी चम्मच राई डाल देंगे और इसे अच्छे से हम चटकने देंगे। जब राई अच्छे से चटक जाएगा तो हरी मिर्च डाल देंगे। इसी के साथ ये जो लच्छे में प्याज करके कट करके रखे थे वो भी डाल देंगे और इसे हम गैस के मीडियम फ्लेम पे इसे थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो इसे थोड़ा क्रंची ही रखना है, ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा गुलाबी होने तक इसे हम पका लेंगे। तो देख सकते हैं हल्का सा ये क्रंची ही है, थोड़ा सा पक गया है। तो इसमें हम शिमला मिर्च डाल देंगे और इसे भी हम गैस के मीडियम फ्लेम पे बस थोड़ी देर ही पकाएंगे। सारी सब्जियों को बस थोड़ी थोड़ी देर ही पकाना है, थोड़ा क्रंची रहेगा तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। अब टमाटर भी डाल देंगे, इसे मिक्स कर देंगे, आधी मिनट तक इसे पका लेंगे। तो देख सकते हैं आधी मिनट तक इसे पका लिए तो हल्का सा कलर चेंज हो गया है। तो ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इस तरीके से थोड़ा सा पका लेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच टमाटर केचप डालेंगे। इसी के साथ इसमें हम एक चम्मच एक चम्मच शेजवान सॉस डालेंगे। आप दो चम्मच टमाटर केचप भी दे सकते हैं। टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। तो इसमें नमक थोड़ा कम ही डालें क्योंकि सॉसेस में भी नमक होता है, इसे मिक्स कर देंगे। बाकी के कोई भी मसाले इसमें नहीं डालना है। अब इसे हम आधी मिनट तक पका लेंगे। तो देख सकते हो सॉस जो है अच्छे से पक गया है और सब्जी भी थोड़ी सी क्रंची ही है, तो ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें हम ये जो हम नाश्ता जो बना के तैयार किए थे वो इसमें डाल देंगे और इसे हम मिक्स कर देंगे। तो इसे पकाना नहीं, बस इस तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि सॉस की कोटिंग अच्छे से, मसाले की कोटिंग ये जो नाश्ते पे है लग सके। तो देखिए इस तरीके से नाश्ता बन के तैयार हो गया है। इस तरीके से तड़का लगाने के बाद ये और भी ज़्यादा चटपटा मज़ेदार बन के तैयार होता है। तो इसे अब हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो देखिए बहुत ही स्वादिष्ट मज़ेदार सूजी के हेल्दी नाश्ता बन के रेडी हो गया है। इसे हम सर्व कर लिए हैं। बनाना कितना आसान है, देख सकते खा, खाने में बहुत ज़्यादा ये स्वादिष्ट होती है। तो आप भी ये नाश्ता की Recipe को एक बार इस तरीके से बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगा। इस तरीके से अगर एक बार ये नाश्ता बना लिए तो घर में सभी को बहुत ही पसंद आएगा। हफ्ते में दो से तीन बार बनाने का डिमांड करेंगे। तो आप ये Recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें। मेरी Recipe कैसी लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो एक छोटी सी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.